Hello dear friends, you are most welcome to my YouTube channel Adarsh Institute of English. Dear friends, जैसा कि आपको पता है आपका टीजीटी का रिजल्ट डिक्लेयर हो चुका है 26 अक्टूबर के लिए, और जो मेरे भाई बहन इसमें सेलेक्ट हुए हैं उनके लिए बहुत सारी शुभकामनाएं, बधाइयों ने बहुत बहुत। और जो अभ्यर्थी कुछ मार्क्स से या कुछ क्वेश्चन से रह गए हैं वो निराश ना हो। देखिए, कुछ तो ऐसे अभ्यर्थी हैं आप देखेंगे उसमें तो जिसका स्कोर बहुत कम है, और कुछ अभ्यर्थी ऐसे हैं जो फाइट में हैं। तो जो अभ्यर्थी फाइट में हैं और उन्हें लगता है कि हम इसे क्वालिफाई कर सकते हैं और कहाँ-कहाँ हमसे गलतियाँ हुई हैं, वो उन गलतियों पे जो है सुधार करें और आगे की प्रक्रिया करें। फ़िलहाल इस वीडियो में हम लोग ये डिस्कस करेंगे कि वे अभ्यर्थी जो सफल हुए हैं और जिन्हें कॉलेज लॉक करना है उनके लिए क्या है। तो सबसे पहले आप देखें थंबनेल, टीजीटी सूचना 2021, कॉलेज चॉइस लॉक कर दी है। अब आगे क्या होगा, क्या डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए प्रयागराज जाना, प्रयागराज जाना होगा? तो देखिए, जैसा कि आपको पता है 26 अक्टूबर को जब ये रिजल्ट आया था तो 3 दिन का टाइम दिया गया था, 29 अक्टूबर तक शाम, 29 अक्टूबर के शाम तक ये आपको एक वैलिडिटी थी कि इतने समय तक ये डेडलाइन थी कि आपको कॉलेज चॉइस लॉक करना है। तो वे अभ्यर्थी जिन्होंने कॉलेज चॉइस लॉक कर दी है, अब क्या होगा? क्योंकि इससे पहले क्या था आप सब जानते हैं, इससे पहले 16 वाली वैकेंसी और 16 वाली क्या, आज तक इस 2021 वाली को छोड़कर अभी तक इसका इंटरव्यू हुआ करता था। अब इंटरव्यू तो है नहीं, तो टीजीटी में अब सीधे क्या होगा, कॉलेज अलॉट होगा। और ये भी नहीं है पहले कॉलेज अलॉट होता, मतलब उससे पहले जो है, अब तो इस बार इसी में हो गया कि, कि किसका जनरल में हुआ है, किसका ओबीसी में हुआ है। पहले क्या होता था, इंटरव्यू हुआ, इंटरव्यू होने से पहले कॉलेज लॉक होते थे। तो इंटरव्यू होने के बाद में जब फाइनल मेरिट बनती थी तो उसमें ऐसा होता था जिसके इंटरव्यू में अच्छे आए या पता चला, मतलब लास्ट जब फाइनल मेरिट बनती थी तो पहले जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी इस तरह से, तो जो अभ्यर्थी एससी, एसटी, ओबीसी के हुआ करते थे वो फाइट करते थे जनरल में, तो उनके लिए कॉलेज चॉइस दोबारा करनी पड़ती थी। अब ऐसा नहीं है, सीधे लास्ट आपकी मेरिट आ चुकी है। अब क्या है, अब कॉलेज चॉइस है तो कॉलेज चॉइस आपने लॉक कर दी। अब आगे क्या होगा, क्या डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए प्रयागराज जाना होगा? तो देखिए, पहले तो जब इंटरव्यू के लिए आपको बुलाया जाता था तो इंटरव्यू से पहले आपके जो जितने डॉक्यूमेंट थे वो वेरिफिकेशन होता था। उस समय कॉल मतलब इंटरव्यू हॉल में जाने से पहले जिस रूम में आपका इंटरव्यू होता था उससे पहले होता था आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जब सक्सेसफुल हो जाता था आपका, जैसे कोई आपका डॉक्यूमेंट या कुछ दिक्कत तो नहीं है, कुछ के फर्जी भी होते हैं, तो अगर ऐसा कुछ भी नहीं है तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन सक्सेसफुल हो गया, तब आपका होता था इंटरव्यू। लेकिन अब ऐसा नहीं है, अब जो है इंटरव्यू तो है नहीं, तो कॉलेज चॉइस होगी किस तरह से, मतलब कॉलेज सॉरी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कैसे होगा। तो कुछ अभ्यर्थी इसी के बारे में पूछ रहे थे कि अब जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा वो कैसे होगा, क्या कॉलेज में होगा। देखिए कॉलेज में तो जब वहाँ पर इलाहाबाद में प्रयागराज में इंटरव्यू के समय होता था वेरिफिकेशन, तब भी कॉलेज में होता था। उसके बाद में कॉलेज डीआस बोर्ड जहाँ भी होते हों, ये अब भी होंगे यहाँ पर। लेकिन एक बार आपके लिए अभी प्रयागराज जाना पड़ेगा, प्रयागराज में ही आपके जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होंगे। जो भी आपने डॉक्यूमेंट अपलोड किए हैं, स्कैन किए हैं, वो सारे डॉक्यूमेंट आपको वहाँ ले जाने होंगे ओरिजिनल। साथ में आप उसके एक दो सेट फोटो स्टेट के भी अवश्य बनाकर ले जाएं। और इससे पहले आपको नोटिफिकेशन शीघ्र देखने को मिलेगा, दो चार दो एक दिन में, हो सकता है दीपावली से पहले देखने को मिल जाए, आज तो नहीं या मंडे तक, कि आपको इसके बाद में क्या process इसका होगा। तो फिलहाल यही नोटिस निकलेगा कि कितने बच्चों को, मतलब कब से कब तक आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और एक दिन में कितने अभ्यर्थियों को बुलाया जाएगा। मान सकते हैं आप कितना भी कम होगा, बारह हज़ार कुछ अभ्यर्थी हैं तो कितना भी तेज करेंगे वो दस दिन से कम नहीं लगाएंगे, वरना आपके लगेंगे दस से लेकर पंद्रह दिन तक। इतने दिनों में आपका जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। उसके बाद में कहीं आपको कॉलेज अलाट होगा और आप मान सकते हैं पंद्रह ये तो आपको बीस नवंबर, बीस से पच्चीस नवंबर तक आपको ज्वाइनिंग मिल जाएगी, बीस तक तो आपको मिल जाएगी ज्वाइनिंग। फिलहाल आपके लिए डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए इलाहाबाद प्रयागराज ज़रूर जाना होगा, तभी आपका वहाँ पर वेरिफिकेशन होगा। तो my dear friends, आशा करता हूँ जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें। जय हिंद दोस्तों।